Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. MP High Court में 15 अप्रैल की जो सुनवाई हुई थी उसका कोर्ट ऑर्डर आ चुका है। क्या है इसमें महत्वपूर्ण चीज़ें हम लोग समझते हैं और बीएड या डीएलएड में से किसका पक्ष अभी फ़िलहाल मजबूत है, इस पर भी बात करेंगे। तो 15 अप्रैल को मध्य प्रदेश High Court में जो सुनवाई हुई थी उसका ऑर्डर आपके स्क्रीन पर है। तेरह सात सौ अड़सठ यहाँ पर मामला है और इसके साथ बहुत सारे अन्य याचिकाएं भी टैग कर दी गई हैं। अगली सुनवाई में ये मामला क्लियर हो जाएगा। अगली सुनवाई मैं आपको दिखा दूं, 24 अप्रैल को दो बजकर पंद्रह मिनट पर एग्जैक्टली होगा और इस दिन ये क्लियर हो जाएगा कि जो चयनित बीएड हैं मध्य प्रदेश में वो अपने पद पर बने रहेंगे या नहीं। और ये जो ऑर्डर होगा ये मध्य प्रदेश के साथ अन्य राज्यों को भी सीधे सीधे प्रभावित करेगा जहां पर भी मामला सब्जेक्ट टू आउटकम था। तो ये 24 अप्रैल वाली सुनवाई बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है सभी राज्यों के लिए। शील नागू जज साहब इसमें हैं, देख सकते हैं, और अमरनाथ केशरवानी डबल बेंच में मध्य प्रदेश High Court इस मामले को सुन रही है। डीएलएड की तरफ से Meenakshi Arora madam senior advocate मौजूद थी। इसी के साथ साथ श्री आर एस ठाकुर, श्री अक्षित गुप्ता, मनदीप सिंह कालरा, वीपी शाह समेत ये सभी एडवोकेट अवेलेबल थे। स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश या कहें बीएड की तरफ से पीएस पटवालिया साहब सीनियर एडवोकेट, इनके साथ मनोज कुमार रजक, श्री अंबर मिश्रा, श्री अमित पवन, तमाम ये एडवोकेट अवेलेबल थे। एमपी High Court ने क्या कहा ये हम समझते हैं। एमपी High Court ने कहा कि अपेक्स कोर्ट यानी Supreme Court का जो 8 अप्रैल का फैसला है उसने डिसाइड कर दिया है कि 11 अगस्त 2023 का जो Devesh Sharma versus Union of State का जो ऑर्डर है वो कब से लागू होगा। तो 11 अगस्त 2023 का केस नंबर इतना देवेश शर्मा वाला मामला 8 अप्रैल को Supreme Court में सुना गया और ये as a review Supreme Court ने ट्रीट किया और बताया कि ये फैसला प्रॉस्पेक्टिव यानी 11 अगस्त 2023 से ही लागू किया जाएगा। ये प्रॉस्पेक्टिव लागू होगा, बट यहाँ पर एक बहुत बड़ा बट है, इस बट को आप समझिएगा। Supreme Court ने 8 अप्रैल 2024 के फैसले में यह साफ कहा कि 18 से 23 के बीच में जो चयनित बीएड हैं वो अपने पद पर बने रहेंगे, लेकिन कुछ शर्तें लगाई गई हैं, उसी का जिक्र यहाँ पर मध्य प्रदेश High Court भी करता है, बट विथ सर्टेन कंडीशन, कुछ कंडीशन के साथ अपेक्स कोर्ट ने 8 अप्रैल का फैसला दिया है और उसी शर्तों पर अध्ययन मध्य प्रदेश High Court करके 24 अप्रैल को फाइनल डिसीजन देगी। जो कंडीशन है वो ये है कि यदि कोई भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम है, किसी कोर्ट ऑफ लॉ द्वारा कोई सशर्त भर्ती हुई है या किसी High Court के द्वारा डिस्क्वालिफिकेशन हो गया है बीएड का, ऐसे बीएड अभ्यर्थी सेफ नहीं है, वो अपने पद पर नहीं बने रहेंगे। मध्य प्रदेश की भर्ती भी सब्जेक्ट टू आउटकम थी और इन्हीं सब मुद्दों पर अगली सुनवाई में बहस देखने को मिलेगा। तो जो कंडीशन लगाया गया था अपेक्स कोर्ट के द्वारा उसका संज्ञान मध्य प्रदेश High Court को है। सीधे सीधे जब Supreme Court ने अपने ऑर्डर में ये कहा है कि हमारा ऑर्डर प्रॉस्पेक्टिव ही लागू होगा, लेकिन कुछ कंडीशन भी उसमें जोड़ा गया है। तो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने यह भी कहा रेलिवेंट डाटा और डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट है रिस्पेक्टिव पार्टीज से। स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश के साथ जो भी पार्टीज हैं उनसे डेटा मांगा गया है ताकि ये जो बीएड अपॉइंटीज का मामला है ये सॉल्व हो सके। पार्टीज को डायरेक्ट किया गया है कि आप एक कॉमन टेबुलर इलस्ट्रेशन लेकर आएंगे। सभी लोगों से कहा गया है आप लोग इसे रेडी करके 24 अप्रैल तक कोर्ट में सबमिट करेंगे, जिसमें आप पूरा प्रॉपरली एक चार्ट बनाकर बताएंगे कि नोटिफिकेशन कब आया था मध्य प्रदेश का, कब कोर्ट में चैलेंज हुआ था, कब इसका एग्ज़ाम हुआ, कब सब्जेक्ट टू आउटकम हुआ, कब रिजल्ट आया, कब ज्वाइनिंग हुई, सब कुछ एक टैबुलर फॉर्म में मांगा गया है ताकि कोर्ट आसानी से चीज़ों को समझ सके और इस मैटर को जल्द से जल्द फाइनल किया जा सके। तो अगली सुनवाई इसमें देख सकते हैं 24 अप्रैल को लगा दिया गया है और इस दिन ये मामला क्लियर होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि जो भी फॉर्मेलिटीज़ थी उसको पिछली सुनवाई में कोर्ट ने सामने रख दिया। जैसा आपने बाकायदा Supreme Court का ऑर्डर समय लेकर पढ़ा, तो अगली सुनवाई में सबके पक्ष सुन लिए जाएंगे और पूरे चांसेस है उसी दिन ऑर्डर आ जाएगा, नहीं तो कम से कम ऑर्डर ये रिजर्व कर लिया जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि फ़िलहाल जो भी सुनवाइयाँ हुई हैं, जो भी Supreme Court के ऑर्डर आए हैं या 15 अप्रैल वाला जो हाई कोर्ट का ऑर्डर आया है, इसमें किसका पक्ष आपको मजबूत दिख रहा है। हालांकि सरकार बीएड के साथ है तो उनकी भी बातें कोर्ट सुनेगी और उसके बाद ही कुछ फाइनल डिसीजन दिया जाएगा। स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश का कहना है कि जो सेलेक्टेड बीएड है उन्हें डिस्टर्ब ना किया जाए। जब Supreme Court ने कह दिया कि बीएड को ब्रिज कोर्स के साथ प्राइमरी में सेव कर दिया जाएगा तो फिर इन्हें अपने पद पर रहने दिया जाए, लेकिन जो कंडीशन लगाई गई है वही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और उसी पर अगली सुनवाई में बहस देखने को मिलेगी। और हाई कोर्ट ने ये भी कहा कि अब एंट्रीम ऑर्डर का कोई भी महत्व नहीं रहा, यानी कि जो आंतरिक राहत दिया गया था, भर्ती को पूरा करने का आदेश जो कोर्ट ने दिया था, तो अब उस आंतरिक आदेश का कोई भी मतलब नहीं है, वो सर्वाइव नहीं करता। यानी कि जो अपॉइंटेड हो चुके हैं इसका ये मतलब नहीं है कि वो अब अपने पद पर बने ही रहेंगे। सब कुछ डिपेंड करेगा अब 24 अप्रैल को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं केस से संबंधित सारी जानकारी और यहाँ पर भी क्लियरली मेंशन है 24 अप्रैल सवा दो बजे। तो वीडियो में कुछ भी पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.